नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे आज के इस नए वीडियो में और हमारे YouTube channel पे। मैं हूं bharat mundhra और आज हम आप सभी को बताने वाले हैं vimal pan masala के बारे में और साथ ही में vimal elichi के बारे में। तो अगर आपको इन दोनों के बारे में जानकारी चाहिए तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर से देखिएगा और इस प्रोडक्ट के लिए एक लाइक तो बनता ही है, तो जल्दी से लाइक कर दीजिए। एक्चुअली इस प्रोडक्ट के लिए बनता ही है एक लाइक इलायची वाले के लिए, तो प्लीज़ जल्दी से लाइक कर दीजिएगा। और अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा ताकि आपको हर नई वीडियो की अपडेट्स मिलती रहे और हम आपके लिए नए नए वीडियोस लाते रहे अलग अलग प्रोडक्ट से रिलेटेड। तो चलिए दोस्तों, अब हम शुरू करते हैं और देखते हैं कि ये प्रोडक्ट्स कैसे। तो सबसे पहले दोस्तों हम आते हैं vimal के पान मसाला के ऊपर में। तो हालांकि मैं पहले ही बता दूं कि पान मसाला खाना is injurious to health, तो इसीलिए हम इसे खाएंगे नहीं, आपको दिखाएंगे ये कैसा होता है, पर हम इसे खाने का बिल्कुल भी ट्राई नहीं करेंगे, ना ही इसे खाएंगे। और हम आपको भी यही कहेंगे कि आप पान मसाला नहीं खाएं because they are injurious to health. Okay, तो ये है आपका vimal का पान मसाला और इसको जो मैन्युफैक्चर करती है उस कंपनी का नाम है आपका वाइब्रेंट प्रोडक्ट्स। तो ये कंपनी आपका इसको मैन्युफैक्चर करती है। और दोस्तों अब हम आते हैं इसके इंग्रेडिएंट्स के ऊपर में। तो इसमें आता है आपका betel nut, cashew, lime, cardamom, menthol, natural flavouring and artificial flavouring substance, saffron भी इसमें डाला जाता है। तो ये थे दोस्तों इसके इंग्रेडिएंट्स। और अब हम बात करते हैं इसके वज़न की कि ये इसमें कितना ग्राम आपका प्रोडक्ट रहता है। तो वो है आपका 2.6 ग्राम इसमें आपका वज़न रहता है प्रोडक्ट का। और दोस्तों ये थे इसके इंग्रेडिएंट्स एंड वेट और कंपनी के नाम। अब दोस्तों हम इसे खाएंगे तो नहीं, पर आपको दिखाते ही ये कैसा होता है। ओके, तो चलिए देखते हैं। तो ये कुछ इस तरीके का है और इसमें से आपका सैफरॉन और साथ में जो मेंथॉल इसमें डाला गया है तो उसका इसमें स्मेल आ रहा है, पर हम इसे ट्राई नहीं करेंगे क्योंकि ये इंजूरियस है, तो मैं इसे बिल्कुल भी ट्राई नहीं करूँगा, ना ही खाऊंगा। और ये हमने एक पानी लिया है, इसमें मैं आपको डाल के दिखाता हूँ कि ये कैसा मतलब होता है आफ्टर माउथ में जाने के बाद।
तो जैसा कि आप देख सकते हैं दोस्तों, ये पानी का कलर हल्का सा चेंज हो रहा है, है ना, जैसे वाइट आप देख रहे हैं। तो गाइज जैसा कि आप देख सकते हैं इसका जो कलर है वो मतलब कंप्लीट तो केसर का कलर नहीं हुआ है, हल्का सा एकदम रेडिश हुआ है, वह बहुत ही लाइट। पर बाकी इसमें वाइट कलर जो बाकी जो चीज़ें मिलाई गई थी उसकी वजह से थोड़ा वाइट काफ़ी दिख रहा है। बाकी आप देख ही सकते हैं इसका कलर कैसा दिख रहा है आपको, ओके ना। तो ये है इसका कलर, ये माउथ में जाके इस तरह से कलरफुल हो जाता है, ठीक है ना। तो ये तो थे आपके vimal pan masala, पर इसको हम खाएंगे नहीं और ना ही खाएंगे, ठीक है। आप भी बिल्कुल मत खाइएगा और बच्चों के लिए तो बिल्कुल ही नहीं है, ठीक है ना। और बड़े भी से वो ना ही खाएं, ठीक है। तो ये था दोस्तों हमारा पान मसाला। हालांकि ये आपको अच्छा इसीलिए लगता है काफ़ी लोगों को क्योंकि इसका जो स्मेल जैसे क्या है उसकी वजह से, तो इसीलिए लोग इसे ज़्यादा खाते हैं। पर इस चीज़ को नहीं खाना चाहिए क्योंकि आपका ये इंजूरियस टू हेल्थ है। Pan masala is injurious to health, okay. तो ये था पान मसाला। अब दोस्तों हम आते हैं vimal के इलायची के ऊपर में। तो एक और बार मैं दिखा दे रहा हूँ कि इसे हल्का सा मैंने इसे थोड़ा छोड़ दिया है तो ये हल्का सा केसर कलर का कलर है, ठीक है ना, एकदम लाइट। तो ये हो गया। अब दोस्तों तो गाइज हालांकि मैंने इस पानी को भी फेंक दिया है और देख सकते हैं मैंने नया पानी ले आया है, ठीक है ना। तो अब दोस्तों हम देखते हैं कि ये जो आपका vimal का जो इलायची है ये कैसा है, ठीक है ना। तो हालांकि मैं आपको बता दूं कि ये आपका जो vimal pan masala है वो 5 रुपये में आता है पैकेट, और ये जो है इलायची है ये आपका 1 रुपया में आता है। तो चलिए देखते हैं ये कैसा है। और सबसे पहले तो बता दूं इसको बनाने वाली कंपनी का नाम, तो इसको बनाने वाले भी कंपनी का नाम है आपका mega product processor private limited, जो कि आपकी अहमदाबाद की कंपनी है और वो इसको मैन्युफैक्चर करती है। तो ये था इसकी कंपनी का नाम। अब दोस्तों हम आते हैं इसके इंग्रेडिएंट्स के ऊपर में। तो इसमें जो आपका इंग्रेडिएंट्स है उसका नाम है आपका ग्रीन कार्डमम सीड्स, फिर इसमें आता है आपका सोडियम सैक्रिन, फिर इसमें आता है आपका सुक्रलोज, फिर इसमें आता है आपका एरोमेटिक स्पाइसेस जैसे कि आपका मेंथॉल वगैरह हो गया, तो ये हो गया एरोमेटिक स्पाइसेस। फिर इसमें आता है आपका सिल्वर लीव्स, सिल्वर लीव्स जैसे कि आपका जो बर्फ़ी वगैरह हम लोग खाते हैं ना, काजू का बर्फ़ी, कतली वगैरह, तो उसमें जैसे जो लगाया जाता है वो होता है आपका सिल्वर लीव्स, तो वो है। फिर इसमें आता है आपका सैफरॉन, तो इसमें भी आपका केसर डाला जाता है। तो ये थे इसके इंग्रेडिएंट्स। और इसमें आपका जो सैचरिन होता है, सोडियम सैचरिन, वो एक तरह से स्वीटनर का काम करता है, जो कि आपका इसके लिए भी यूज़ किया जा सकता है। मतलब चीनी के बजाय हम सैचरिन का इस्तेमाल करते हैं। और इसमें क्या है आपका सुक्रलोज भी जो मैंने बताया, तो वो भी एक तरह का स्वीटनर ही है, जो कि आपका स्वीटनिंग का काम करता है। तो इसमें जैसे कि आपका जो ये सैचरिन डाला गया है, सोडियम सैचरिन, तो वो ऐसे तो ह्यूमन को कुछ हार्म नहीं करता है, ओके ना। मतलब आप अगर दिन में इसका एक या दो पाउच, जैसे ये एक पाउच हो गया तो एक या दो पाउच अगर खाओगे तो वो ज़्यादा हार्म नहीं करेगा, ठीक है ना, वो हार्म नहीं करेगा। मगर आप अगर लिमिट से ज़्यादा ही इसको खा रहे हैं तो ये ज़रूर से हार्म करेगा, ओके ना। और लिमिट से ज़्यादा किसी भी चीज़ को खाना वो हार्म करता ही है। तो इसीलिए आज मैं यही सजेस्ट करूँगा कि इसको आप एक या दो ही खाएं दिन में तो ठीक है, मगर ज़्यादा बिल्कुल ना खाएं। और हाँ, बच्चे तो इसको बिल्कुल भी नहीं खाएं, जो कि 18 ईयर से नीचे हैं वो इस प्रोडक्ट को बिल्कुल भी ना खाएं, ओके। तो ये हो गया इसके इंग्रेडिएंट्स एंड इसके बारे में थोड़ा सा अवेयरनेस। एंड बाकी अब हम दोस्तों आते हैं कि ये कैसा दिखता है और इसके वजन के ऊपर में। तो इसका जो वेट है वो है आपका 170 मिलीग्राम, यानी कि आपका 170 ग्राम आपका जो रहता है, मतलब एक केजी से काफ़ी कम, ठीक है ना। तो 170 मिलीग्राम आपका इसमें प्रोडक्ट है, ठीक है। तो चलिए अब हम देखते हैं ये कैसा है। तो गाइज ये कुछ आप देख सकते हैं, इस तरह का आपका सिल्वर कोटिंग किया हुआ है, जिसमें कि आपका ये आप देख सकते हैं इलायची का कोटिंग जो है सिल्वर का इस तरीके से है, ठीक है ना। अब बात करते हैं इसको हम एक ड्रॉप डाल के देखते हैं कैसा रहता है पानी। तो दोस्तों जैसे हमने डाल दिया और देखिए आपको दिख भी रहा होगा, है ना। तो हालांकि इसमें से कोई ज़्यादा कलरिंग वाला मतलब पाउडर वैसा कुछ नहीं निकल रहा है, ओके ना। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कुछ नहीं है इसमें, ठीक है ना। तो चलिए अब हम इसे ट्राई करते हैं और टेस्ट करते हैं। हालांकि इसमें जो स्मेल आ रहा है उसमें हल्का सा आपका मतलब समझ लीजिए 50% इलायची और 50% सैफरन का स्मेल आ रहा है। तो चलिए अब इसे हम टेस्ट करते हैं।
तो दोस्तों मैं अगर बात करूँ इसके टेस्ट की, तो इलायची का जो टेस्ट है वो आपका काफ़ी ज़्यादा आ रहा है, मतलब आपका 60% इलायची का टेस्ट आ रहा है। तो इसमें आपका सैफरन का जो टेस्ट है वो आपका 30% आ रहा है। बाकी इसमें थोड़ा सा मेंथॉल वगैरह जो भी है उसका हल्का फुल्का डाला गया है। तो इस तरीके का ये प्रोडक्ट है और इसको मैं प्रोडक्ट मार्किंग में अबाउट 100 आउट ऑफ मैं 90% दूंगा, 100 में से 90 दूंगा। तो ये था इसका product review. और बस यही बोलूँगा कि ये mouth freshener का काम तो अच्छा कर रहा है, लेकिन इसको ज़्यादा मत खाइएगा, दिन में 1 या 2 पैकेट बस, उससे ज़्यादा मत खाइएगा। तो यही था दोस्तों इन दोनों का product review. और लास्ट में जाते जाते एक ही कहूँगा कि ये जो आपको पान मसाला है इसको बिल्कुल भी मत खाइएगा। हाँ, आप ये इलायची आप ज़रूर से ट्राई कर सकते हैं, खा सकते हैं, मगर पान मसाला बिल्कुल भी मत खाइएगा। और बात बाकी अगर आपको हमारा product review अच्छा लगा हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में इस वीडियो को एक लाइक भी दे दीजिएगा। तो दोस्तों आप मिलते हैं हमारी अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।